चुनावी बिगुल बजने में महज कुछ ही महीने बचे हैं, लेकिन नेताओं का मंदिर मंदिर माथा टेकना और मस्जिद मस्जिद जाने का सिलसिला शुरू हो गया है। ऐसे में भला कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी कहां पीछे रहते। BJP की हिंदूवादी राजनीति को देख पार्टी के शहजादे समझ चुके हैं कि हिंदू आतंकवाद और भगवा आतंकवाद को छोड़ बिना हिंदुओं को साथ लिए 2019 का चुनाव नहीं जीता जा सकता है। तभी तो हिंदू का चोला ओढ़ जनेऊधारी और शुद्ध ब्राह्मण राहुल गांधी दौड़े दौड़े भोले की शरण में Kailash Mansarovar जा पहुंचे। अपनी सॉफ्ट हिंदूवादी छवि से क्या राहुल BJP के हिंदू वोटों पर सेंध लगा पाएंगे या फिर उनका खुद का Muslim वोट बैंक उनसे छिटक जाएगा? ये जानने के लिए NMF News पहुंचा विश्व के सुप्रसिद्ध ज्योतिष आचार्य संत बेत्रा अशोका जी के पास, जिनकी राजनीतिक मुद्दों पर की गई भविष्यवाणी 100% सही जाती है।
नमस्कार, मैं हूं कविता और मेरे साथ मौजूद हैं विश्व के सुप्रसिद्ध सुदर्शन चक्र ज्योतिष आचार्य श्री संत बेत्रा अशोका जी। अशोका जी, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भी अब ये समझ चुके हैं कि बिना हिंदुओं को साथ लिए 2019 का चुनाव नहीं जीता जा सकता है। तभी तो वो अब मंदिर मंदिर जाकर माथा टेक रहे हैं तो कहीं मानसरोवर यात्रा करके आ रहे हैं। ऐसे में क्या अपने Soft Hindutva से एक बार फिर राहुल गांधी हिंदुओं को अपनी तरफ खींच पाएंगे? इस पे जान, जानते हैं हम संत बेत्रा जी से। सर, आपको क्या लगता है कि जो राहुल गांधी अपना Soft Hindutva दिखा रहे हैं, क्या उसका फायदा कांग्रेस को पहुंचेगा?
देखिए, उसका फ़ायदा इसलिए नहीं पहुंचेगा कि कांग्रेस ने 2014 से पहले जो एक भगवा आतंकवाद और कोई अगर हिंदू राष्ट्र की बात करता था या ऐसी बात करता था, सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म कौन सा, तुष्टिकरण का, उसके तहत उन्होंने जो जो एक्शन लिए हैं, अब भगवा आतंकवाद को आगे रख के जो बिल्कुल निर्दोष लोग थे उनको जेलों में डलवाया गया। और उसके पीछे काम क्या हो रहा था? उसके पीछे काम हो रहा था आपका क्रिश्चियंस कन्वर्जन। आप पंजाब में जाके देखिएगा, पंजाब से लोग डेली मेरे से बात करते हैं कि वहाँ जो है पहले पर पर्सन पर फैमिली चर्च जाने के लिए जो आपके मजहबी सिख जो हैं उनको वन थाउजेंड रुपीज़ पर पर्सन मिलता था। अब Modi जी की नोटबंदी और ये ऊटपटांग जो एनजीओ थे जो बंद हुए हैं, उसके कारण बाहर से जो पैसा आना बंद हुआ तो वो चीज़ रुकी है। लेकिन वो इतना कन्वर्जन कर चुके थे कि पंजाब के जो रिज़ल्ट आए थे वो बिल्कुल अगेंस्ट आए थे। उसी चीज़ को सामने रखते हुए इन्होंने पूरे भारत में देखिए इंट्रूडर्स आपके जो बांग्लादेशी, रोहिंग्या, इनको क्यों अंदर लाया गया? सिर्फ अपना वोट बैंक बनाने के लिए और Hindu को डिवाइड करने के लिए इन्होंने भगवा आतंकवाद एक नया नाम दे के और आरएसएस को विश्व के बाकी मंचों पे अगर हिंदुस्तान को किसी ने बचा रखा है तो ये हर एक भारतीय जानता है वो आरएसएस है। एक स्ट्रॉन्ग संगठन है जो हर आपकी विपता पे, आपकी आपदा पे आके आपका जो है रक्षा करता है। उसको बदनाम किया गया। अब ये किस मुंह से और आवाम क्यों इनको एक्सेप्ट करेगी? पहले तो कोई मैंने कांग्रेसी या आपका ऐसा बंदा जो है मैंने किसी मंदिर में जाते हुए नहीं देखा। आप बताइए किसी को जाते हुए देखा हो?
विरोधी
लेकिन Modi जी ने अपना पीएम का कार्यकाल स्टार्ट ही गंगा आरती से किया। तो यहाँ आप जो है लीड जो है ये स्टार्टिंग से जो हिंदुत्व की है वो BJP ले चुकी है। अब आप उसको फॉलो कर रहे हैं तो इसका क्रेडिट जाएगा किसको? संसद में माननीय राहुल गांधी जी ने बोला कि मैं BJP का और आरएसएस का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मेरे को बताया कि Hindu क्या चीज़ है, हिंदुत्व क्या चीज़ है, भगवान शिव क्या है, मैं कैलाश पर्वत जाऊंगा। तो आप विपक्ष में होके पक्ष के प्रधानमंत्री को, पक्ष के नेता को गले मिल रहे हैं और उनका धन्यवाद कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ? क्रेडिट किसको जाएगा? आप किसको देना चाहेंगे क्रेडिट इसका? अगर ये अब जनेऊ पहन रहे हैं या मंदिर मंदिर जा रहे हैं तो इसका क्रेडिट ये वही बंदा है जो ये कहता है कि Hindu जो है मंदिरों में जो है लड़कियों को छेड़ने के लिए जाते हैं। वही शख्स है ना। आप देखिएगा सोशल मीडिया पे पूरी आपको मिल जाएंगी, आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। तो वो अब क्यों कह रहा है ऐसे? अगर कह रहा तो उसका उसको माइलेज कहाँ से मिलेगा? उल्टा अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं, जिसके लिए इन्होंने अभी तक ये आगे आए, लड़े, डिवाइड एंड रूल करके ये आगे आते रहे, वही अब इनसे दूर हो जाएंगे। इनके Soft Hindutva के कारण मुस्लिम भी इनसे अलग हो जाएगा। मुस्लिम डिवाइड हो चुका है, जिसका फ़ायदा जो है Modi जी को मिलेगा।
इन्हीं वजह से लोग सवाल उठा रहे हैं कि राहुल गांधी क्या सच में हिंदू हैं या सिर्फ चुनावी हिंदू हैं।
देखिए, ये तो प्रत्यक्ष किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। चौदह से पहले वो कैसे हिंदू थे, चौदह के बाद वो क्या कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो किस कारण कर रहे हैं। सिर्फ चार साल के, पाँच साल, साढ़े चार साल के राज में BJP ने जो हिंदुत्व राष्ट्रवाद की जो भावना देश में जागृत की है, उससे उनको अब लग गया है कि ये जो हम इनको डिवाइड नहीं कर सकते। अगर डिवाइड नहीं कर सकते तो इनको अगर अपनी जान बचानी है तो उसका सॉल्यूशन Soft Hindutva है, जिसको वो कर रहे हैं। लेकिन उसका क्रेडिट किसको मिलेगा? उसका क्रेडिट मिलेगा BJP को, उसका क्रेडिट मिलेगा Modi जी को, क्योंकि उन्होंने इनिशिएटिव, ये उनका इनिशिएटिव है जो आपको जनेऊ पहनना पड़ा और मंदिर मंदिर जाना पड़ा। ये आप ही हैं जो कह रहे थे कि भैया मंदिरों में जाके लड़कियां छेड़ी जाती हैं।
लेकिन आपको नहीं लगता कि हिंदुत्व का चोला ओढ़ राहुल गांधी कहीं ना कहीं BJP का जो हिंदुत्व या हिंदू वोट बैंक था उसे अब अपनी तरफ खींच रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं बता रहा हूँ ना, आप ही बताइएगा, इस एक्ट को जो वो कर रहे हैं, आप इसको किसके फेवर में मानेंगे? राहुल जी के फेवर में मानेंगे, कांग्रेस के फेवर में मानेंगे, या Modi जी के या BJP के फेवर में मानेंगे? I am leader, मैं हिंदू की केयर कर रहा हूँ और मुझे देख के आपको ये लगने लगा कि भैया अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो मेरी अस्तित्व मिटने वाला है, तो आप जो आवाम है वो क्रेडिट किसको देगी? मेरे को देगी ना। एक ऐसे बंदे को जो तुष्टिकरण के अलावा कुछ करता ही नहीं था, जो भगवा आतंकवाद देश में जाके उन, उन्होंने ये बोला विदेश में जाके कि हिंद, अगर भारत को खतरा है तो हिंदुओं से खतरा है। जो आपका उसे क्या बोलते हैं, जो आपके जो आपके हिंदू हैं उनसे, कट्टर हिंदुओं से खतरा है। जो बंदा ये कह रहा है वो कैसे अब बात कर रहा है Soft Hindutva की? तो मजबूरी है, अगर करते हैं तो। लेकिन कितने लोग ये इनके पास जितने लोग हैं अभी जो कांग्रेस में नजर आ रहे हैं वो भी छिटक जाएंगे इन बातों के कारण।
चलिए, यानी कि फिलहाल जैसे कि संत बेत्रा जी भविष्यवाणी कर चुके हैं, जो राहुल गांधी का जो Soft Hindutva है वो BJP को फायदा ही फायदा पहुंचाने वाला है।
सिर्फ BJP को Soft Hindutva नहीं, Soft Hindutva का ये जो चोला इन्होंने ओढ़ा है, इसके कारण इनका जो फिक्स वोट था मुस्लिम का वो भी छिटक जाएगा।
चलिए,
क्योंकि आपका ट्रिपल तलाक से मुस्लिम महिलाएं जो हैं वो BJP की फेवर में आ गई हैं। दूसरा, आपका जो बोहरा समाज है वो भी BJP की तरफ झुका हुआ है। तो ये चीज़ें जो हैं अल्टीमेटली जो हैं आवाम समझ चुका है कि डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिटिक्स है इससे उनको बाहर आना है, परिवारवाद से बाहर आना है। और ऐसे लोगों को क्यों लाते हो आगे जो संसद को नहीं चलने देते? संसद किससे चलती है? हमारे खून पसीने की कमाई में से आप टैक्स लेकर संसद को चलाते हैं और वो वहाँ जाके उसको एज ए जोक या शोर मचा के वॉकआउट करके निकल जाते हैं। संसद में कोई भी चीज़ पास होती है आराम से? कभी पास होते देखी है कोई? आपने कोई चीज़ देखी है? नहीं देखी। तो ऐसे लोगों को क्यों भेजेगी अब संसद? अब अब जो है आने वाले टाइम में आवाम इतनी जागरूक है, ऐसे लोग आगे नहीं आएंगे।
संत बेत्रा जी, हमसे बातचीत करने के लिए आपका शुक्रिया। फिलहाल ये देखना वाकई दिलचस्प होगा कि 2019 में राहुल गांधी का जो Soft Hindutva है उसके चलते क्या मुस्लिम्स उनसे दूर जाएंगे या फिर राहुल गांधी का Soft Hindutva BJP को फ़ायदा पहुंचाएगा। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए NMF News के साथ।